Hello my dear learners, welcome to IAS Sure Shot. मेरा नाम है मयूरी भागवानी और आज की डेट है 4 January. 4 January 2023 के जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ आज the Hindu newspaper में आई है, जितने भी इम्पोर्टेंट current affairs आज के दिन के लिए हैं, उन सभी current affairs को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आज के इस the Hindu newspaper analysis में। और आज का एक बड़ा मुद्दा जो होने वाला है, जिसके ऊपर आज का एडिटोरियल भी बेस्ड है, वो है जलीकट्टू। कितना सही है जलीकट्टू, कितना गलत है, और ये पूरा क्या जुडिशरी में क्या मामला चल रहा है, क्या इसके पीछे लॉजिक्स हैं, ये सब चीज़ों की बात करेंगे इन डिटेल। साथ ही कई सारे और इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होने वाले हैं, जैसे कि एक बात करेंगे हम विंडफॉल टैक्स की। क्या पता है आप लोगों को विंडफॉल टैक्स क्या होता है, क्या हिस्ट्री रही है इसराइल और पलेस्टाइन वाले इशू की, क्या आप लोगों को पता है ये बात, इसराइल पलेस्टाइन की क्या इशू रहा है। इसके अलावा what is collective responsibility, do you all know what is collective responsibility, what are the articles that come under collective responsibility of council of ministers, क्या आप लोगों को पता है। इसके अलावा क्या आपको पता है कि ऑनलाइन गेमिंग के लिए अब आ चुके हैं हमारे ड्राफ्ट रेगुलेशंस। तो इन सभी मुद्दों के ऊपर बात करेंगे एक एक करके। शुरुआत करते हैं। सिर्फ 144 डेज बचे हैं आपकी UPSC Prelims में। देखो 2022 खत्म हो चुका है, तो समझ जाओ कि 2023 की भी शुरुआत हो चुकी है। 5 महीने से कम का समय आपके पास बचा है, not even 150 days, 150 days से भी कम का टाइम है। तो it is a big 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 alert, और इस अलर्ट को जेन्युइनली सच वाला समझो, क्योंकि ये बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। देखो Prelims दे रहे हो आप अपने सपने को पूरा करने के लिए, और सपना पूरा करने का मौका हर किसी को नहीं मिलता है, इसीलिए please take it seriously, okay. And if you want to take it seriously, ये है हमारा रेवोल्यूशनरी प्रोग्राम, LAKSHYA PROGRAM हम लेकर आए हैं। IAS Sure Shot लेकर आया है एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें UPSC 2023 की तैयारी specially regarding the current affairs, regarding the geography mapping, regarding the quiz, regarding current affairs, ये सब कुछ, ये सब कुछ logical tricks and everything that you need for UPSC 2023, जितना भी current affairs वगैरह आपको चाहिए वो सब कुछ सिर्फ 23 रुपीज़ में आप हमारे साथ एनरोल करके ले सकते हो। ये बैच 1 फरवरी से शुरू हो रही है, लेकिन इसके एनरोलमेंट्स ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड है, इसीलिए सीट्स भी लिमिटेड होने वाली हैं। ओके, चलिए बात करते हैं आगे। अगर अच्छा एनरोल करना चाहो तो ऊपर इसकी जानकारी आपको यहाँ पे ब्लिंक कर रही होगी, आप यहाँ से कर सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कॉमेंट सेक्शन में इसकी लिंक मैं दे दूंगी, वहां से भी आप इसको परचेज कर सकते हो। बढ़ते हैं आगे। Today's pinch of positivity is, सिर्फ एक ही पॉजिटिविटी की आज पिंच ऑफ पॉजिटिविटी है, सब्र रखो, ठीक है, हैव फेथ, ठीक है, have faith and have some patience. Patience रखो अपने ऊपर, पेशेंस रखो, थोड़ा सा अपने आ, सपने पे थोड़ा सा भरोसा रखो। कई बार क्या होता है ना कि हम कंटिन्यूअसली फेलियर्स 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 देखते हैं, लेकिन वो फेलियर हमको क्या लगता है ना, इतना बड़ा होके दिखने लगता है अगर हमारे पास पेशेंस नहीं है, फेथ नहीं है। तो जस्ट हैव पेशेंस, ठीक है, सब्र रखो। सब्र रखोगे तो आपकी सारी चीज़ें एक्चुअल में किसी न किसी दिन आके आपको उसका अंजाम, आपको उसका जो पे ऑफ है वो ज़रूर करेगी वो आपको चीज़। ओके, बढ़ते हैं आगे। पहला आज का जो आर्टिकल है, no need for extra curbs on free speech of ministers से सुप्रीम कोर्ट। बेसिकली पॉलिटी से रिलेटेड ये पूरा मुद्दा है। मुद्दा ये है कि यहाँ पे जो आपने देखा होगा ना, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स कभी-कभी कुछ भी कह जाते हैं, ठीक है, कुछ भी, मतलब कभी-कभी वो हेट स्पीच भी फैला देते हैं, कभी-कभी कुछ भी उल्टा सीधा भी कह देते हैं किसी को। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया जिसमें ये कहा गया कि भाई ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का हम कहते हैं कि council of ministers are collectively responsible, council of ministers are collectively responsible to the house of people, ठीक है, to the house of people. House of people का मतलब क्या है? हाउस ऑफ पीपल का मतलब है लोकसभा। तो लोकसभा के लिए कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल होते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, ठीक है। They fall together, they stand together, इस तरह की चीजें कही जाती है। लेकिन अगर कोई काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, अगर कोई मिनिस्टर इस तरह की उल्टी सीधी बात करता है तो उसके ऊपर सीधी तरीके से गवर्नमेंट उसको रोक नहीं सकती, हर जगह गवर्नमेंट उसको रोक नहीं सकती। तो माना कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है, कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल सभी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, मतलब एक मिनिस्टर ने कुछ उल्टी सीधी बात करी तो उसके लिए पूरी की पूरी गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल होती है, लेकिन हर जगह पे ज़रूरी नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला that there is no reason to impose additional restriction and on the right to free speech of ministers. Ministers की फ्री स्पीच के ऊपर हम अलग से और रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते और गवर्नमेंट इसके लिए लायबल नहीं होती है। अगर कोई एक मिनिस्टर ने कुछ गलत रिमार्क्स कर दिए, ठीक है, अगर बाहर काउंसिल ऑफ बाहर कहीं पे लोकसभा के बाहर कहीं पे किसी मिनिस्टर ने कुछ उल्टे सीधे रिमार्क्स कर दिए तो इसके लिए गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं होगी, ठीक है। हालांकि यहाँ पे जो कमेंट्स हैं, अगर वो कमेंट्स चाहे भले ही गवर्नमेंट की बढ़ाई में हो, गवर्नमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, गवर्नमेंट को डिफेंड करने के लिए, या फिर किसी स्टेट अफेयर से रिलेटेड ही क्यों ना हो, लेकिन अगर कोई भी गलत रिमार्क है जो बाहर किया गया, हाउस ऑफ पीपल के बाहर, लोकसभा के बाहर करा गया, तो हर चीज़ के लिए गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल नहीं होती है, ठीक है। और it is not possible to extend this concept of collective responsibility to any and every statement orally made by the minister outside the house of people. तो चाहे लेजिस्लेटिव असेंबली के बाहर हो, लोकसभा के बाहर, कोई भी मिनिस्टर कुछ भी कह देता है किसी न्यूज़ चैनल पे, किसी डिबेट पे, ठीक है, और उसके लिए यहाँ पे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदार नहीं रहेगी। और देखो आजकल क्या है कि प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के ऊपर कहा जाता है कि देखो तुम्हारे मिनिस्टर ने ये कह दिया, वो कह दिया, बाहर लोकसभा के या फिर विधानसभा के बाहर ये कह दिया, वो कह दिया। तो देखो प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर का इतना कंट्रोल, डिसिप्लिनरी कंट्रोल नहीं होता काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के ऊपर। और स्पेशली हमारे जैसा देश जहाँ पे इतने कोएलिशंस बनते हैं, इतनी मल्टी पार्टी सिस्टम है, तो समझ लो कोई कोएलिशन बना है, कोई मल्टी पार्टी सिस्टम है, या फिर ऐसे गवर्नमेंट बनी है कि एक एक सीट वहाँ पे इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे मान लो किसी एक मिनिस्टर ने कुछ उल्टा सीधा कह दिया किसी न्यूज़ चैनल पे जाके, ठीक है, या फिर कुछ भी ऐसी गलत टिप्पणी कर दी, कुछ act of commission and omission हो गया इनसे, तो ऐसे में क्या प्राइम मिनिस्टर इसको बाहर निकाल देगा कि भाई जाओ हमको नहीं ज़रूरत है, तुमको डिस्क्वालीफाई किया जाता है। अगर इसको डिस्क्वालीफाई कर देगा ना तो कई बार ऐसा होता है कि गवर्नमेंट एक एक सीट से बनती है, हो सकता है कि इस एक सीट को हम डिस्क्वालीफाई कर दें और हमारी गवर्नमेंट ही गिर जाए, ठीक है। तो ऐसा हर जगह पॉसिबल नहीं होता कि प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर इतने डिसिप्लिनरी एक्शंस ले पाए, ठीक है। तो the state is under the duty of affirmative affirmatively protect the rights of person under article 21 whenever there is a threat of personal liberty even by the non-state actor, ये कहा है जस्टिस वी रामासुब्रमण्यम ने, ठीक है। इसके अलावा एक डिसेंट जो ओपिनियन वो दिया गया है यहाँ पे बी वी नागरत्ना जो मैम है उन्होंने दिया है। इन्होंने बोला है state has an obligation to intervene when acts of a private actor may threaten the life और liberty of the another individual. तो बेसिकली जो बाकी जजेस हैं उन्होंने बोला कि भाई यहाँ पे अगर कोई मिनिस्टर अलग से लोकसभा के बाहर जाके अपनी इंडिपेंडेंटली कोई टिप्पणी दे रहा है तो वो उसके आर्टिकल 21 में आती है, आर्टिकल 19 में आती है, ठीक है, हम उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे जो डिसेंट ओपिनियन दिया है यहाँ पे एक जज ने दिया है, उन्होंने कहा है कि भाई देखो अगर कोई पर्सन यहाँ पे बाहर जाके ऐसा कह रहा है, वो मिनिस्टर है, तो आपको यहाँ पे उसको रोकना पड़ेगा, स्टेट की जिम्मेदारी होती है उसको रोकना, और अगर वो कोई मिनिस्टर है तो यहाँ पे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है स्टेट की, गवर्नमेंट की, कि उसको रोका जाए। तो यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है अगर वो गवर्नमेंट से रिलेटेड है, मान लो ये कोई मिनिस्टर है, ये मिनिस्टर लोकसभा के बाहर जाके कुछ उल्टा सीधा कमेंट करता है, स्टेटमेंट देता है जो कि गवर्नमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, गवर्नमेंट को डिफेंड करने के लिए या स्टेट अफेयर से रिलेटेड है, तो इनके हिसाब से जो डिसेंट ओपिनियन रहा है उनके हिसाब से ये रिस्पॉन्सिबिलिटी में आता है, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी में। ओके, तो कुल मिला के यहाँ पे पूरी मुद्दा ये निकल के आया, कंक्लूजन ये निकला कि यहाँ पे जो मिनिस्टर है, ओवरऑल मेजोरिटी ओपिनियन ये रहा कि मिनिस्टर लोकसभा के बाहर अगर कुछ भी कह रहा है उस पर प्राइम मिनिस्टर और सीएम का कोई डायरेक्ट कंट्रोल नहीं होता और ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी के अंतर्गत नहीं आएगा। ओके, तो आ, हम बात कर लेते हैं council of ministers and collective responsibility की। आर्टिकल 74 जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, ये बात करता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की, और आर्टिकल 75 बात करता है कि क्या कैसे अपॉइंटमेंट होगा, क्या टेन्योर होगा, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्वालिफिकेशन, ओथ, सैलरीज वगैरह रहेंगे मिनिस्टर्स की। ओके, इसके अलावा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है उसमें तीन कैटेगरीज होती है मिनिस्टर्स की। पहले होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है, जो मोस्ट कोर टीम होती है ना गवर्नमेंट की, वो होते हैं कैबिनेट मिनिस्टर्स। उसके अलावा दूसरे है मिनिस्टर ऑफ स्टेट, तीसरे हैं डेप्यूटी मिनिस्टर। ओके, और इस सभी के ऊपर रहते हैं प्राइम मिनिस्टर। ओके, बात करते हैं आगे, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें मिनिस्टर्स की, दो तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पहली है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी और दूसरी है इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है आर्टिकल 75 बोलता है कि काउंसिल, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है वो कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल है लोकसभा से। अच्छा, ये क्वेश्चन UPSC Prelims में आ चुका है डायरेक्टली, है ना। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स किसके लिए डायरेक्टली कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल है? तो लोकसभा के लिए, हाउस ऑफ पीपल के लिए। ओके, इसका मतलब ये कि जितने भी मिनिस्टर्स हैं वो जॉइंट रिस्पॉन्सिबिलिटी होल्ड करते हैं। कोई भी उनसे कोई एक्ट होता है ओमिशन कमीशन का, यानी कि कोई भी भूल चूक वाला कोई भी एक्ट हो जाता है, कुछ गलत काम हो जाता है, तो उसके लिए सारे के सारे मिनिस्टर्स एक साथ रिस्पॉन्सिबल होते हैं लोकसभा में। इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है, आर्टिकल 75 इसका भी बात करता है। बोलता है कि ministers hold office during the pleasure of president, यानी कि मान लो कोई एक मिनिस्टर से कुछ गलत काम हो गया, अब इसके अगेंस्ट पार्टी जो है या गवर्नमेंट जो है वो एक्शन ले सकती है। प्राइम मिनिस्टर को, प्राइम मिनिस्टर बेसिकली प्रेसिडेंट को एडवाइस कर सकते हैं कि प्रेसिडेंट जो है वो इस मिनिस्टर को हटा दे, ठीक है। तो प्रेसिडेंट के प्लेजर तक ही ये मिनिस्टर जो है अपनी पोजीशन पर है। ये है इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी ये बोलते हैं कि अगर तुमने, कोई भी मिनिस्टर ने कोई भी गलत काम किया, कुछ भी ऐसा किया जो कि पार्टी को पसंद नहीं आया, तो प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे प्रेसिडेंट इस मिनिस्टर को रिमूव कर सकते हैं, ठीक है, ये समझना। तो ये है individual responsibility. Now collective responsibility की जो बात कर रहे थे, इसमें दो बेसिक कंपोनेंट हैं। पहला कंपोनेंट तो ये है कि मिनिस्टर्स जो हैं they should be able to conduct open and honest conversations. तो कोई भी, जैसे पार्टी में कुछ भी डिस्कशन हो रहा है, तो कोई भी कंसेंसस पे पहुँचने से पहले, कोई भी कंक्लूजन पे पहुँचने से पहले प्रॉपर डेलिब्रेशन होना चाहिए सभी, अ, मिनिस्टर्स के बीच में, और ये डेलिब्रेशन को सीक्रेट रखना चाहिए, प्राइवेट रखना चाहिए। ओके, दूसरी चीज़ ये है कि एक बार, एक बार कोई कैबिनेट पोजीशन एग्री हो जाती है, एक बार कोई कैबिनेट पोजीशन फाइनल हो गई, तो इसके बाद सभी मिनिस्टर्स को, चाहे वो इंडिविजुअली इससे एग्री करते हों कि ना करते हों, उनको उसको फॉलो करना पड़ेगा, गवर्नमेंट के हिसाब से वोट करना पड़ेगा, अदरवाइज वो रिजाइन कर सकते हैं। ओके, अच्छा, देन देखो ये जो कंसेप्ट है कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का, बड़ा क्रूशियल है हमारे देश में जो पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट है उसके लिए, क्योंकि पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट में जो कैबिनेट की जो प्रिंसिपल पावर है वो यूनिटी में है। अगर यूनिटी है तो गवर्नमेंट है, क्योंकि इनके पास मेजॉरिटी है। अगर यूनिटी नहीं है तो गवर्नमेंट नहीं है, मेजॉरिटी चली जाएगी। ओके, तो यहाँ पे कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, इसका मतलब ये कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स सभी के सभी, सारे के सारे रिस्पॉन्सिबल रहेंगे ओवरऑल मैनेजमेंट ऑफ गवर्नमेंट की, ठीक है। मतलब गवर्नमेंट जैसा भी ऑपरेट करती है उसके ओवरऑल मैनेजमेंट के लिए ये सारे के सारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एक साथ रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। और all the ministers stand और फॉल टुगेदर, ये प्रिंसिपल चलता है बेसिकली। तो गवर्नमेंट एक सिंगल एंटिटी के फॉर्म में एग्जिस्ट करती है, फंक्शन करती है। ओके, ये था कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी का प्रिंसिपल। बढ़ते हैं आगे।
How is India moving to regulate online gaming? तो ऑनलाइन गेमिंग आपको पता है आजकल ऑनलाइन गेमिंग बहुत चल गई है, है ना। जैसे स्पेशली कोविड के टाइम पे आप सभी ने ही किया होगा, कोविड के टाइम पे कोई ना कोई लूडो आप खेल रहे होगे, ऑनलाइन लूडो, या फिर कोई ना कोई गेम आप खेल ही रहे होगे, है ना। तो इस तरह से ऑनलाइन गेमिंग बहुत बढ़ गई है और ऑनलाइन गेमिंग को अब रेगुलेट करने की ज़रूरत पड़ गई है। क्या ज़रूरत क्या पड़ी इसकी? तो देखो सबसे पहली चीज़ कि लगभग फोर्टी टू फोर्टी फाइव परसेंट जो गेमर्स हैं इंडिया में वो विमेन है और विमेन की सेफ्टी अब इंपॉर्टेंट हो गई है। तो विमेन के लिए ही गेमिंग इकोसिस्टम को सेफ बनाना ज़रूरी हो गया है। दूसरी चीज़ कि ये माना जा रहा है कि पहली अच्छी स्टेप ली है हमने कॉम्प्रहेंसिव रेगुलेशन करके, और इसमें स्टेट वाइज रेगुलेशन जो है वो रिड्यूस होगा और एक ही प्रॉपर सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे रेगुलेशन बनाएगी ऑनलाइन गेमिंग को कंट्रोल और रेगुलेट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे बार बार अलग अलग स्टेट के अलग अलग लॉस नहीं होंगे। इसके अलावा देखो अभी जो इंडिया की मोबाइल गेमिंग इंडस्ट्री है ये पाँच बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री होने वाली है 2025 तक। पाँच बिलियन डॉलर, सोच सकते हो, पाँच बिलियन डॉलर की यहाँ पे इंडस्ट्री बनने वाली है और इसके लिए यहाँ पे हमको रेगुलेशंस चाहिए। ये इंडस्ट्री जो है आप देखोगे कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट इसकी 38% रही है, मतलब इतनी तेजी से ग्रो कर रही है ये इंडस्ट्री, ओके। और चाइना और यूएस जहाँ पे मेजर सेक्टर्स माने जाते थे गेमिंग के, वहाँ पे 8 और 10% से, लेकिन इंडिया में 38% से ग्रो कर रही है, ओके। साथ में एक रिपोर्ट ये भी आई जिसमें ये कहा गया कि 2024 तक ये माना जा रहा है कि इसकी एनुअल ग्रोथ रेट 15% रहेगी और ये 153 बिलियन डॉलर, सॉरी, 153 बिलियन रुपीस का रेवेन्यू कमाएगी ये इंडस्ट्री, ओके, बाय 2024। तो आपको ये पता होना चाहिए ना। इसीलिए गेमिंग, ऑनलाइन गेमिंग को रेगुलेट करना जरूरी हो गया है और ministry of electronics and information technology ने अपने ड्राफ्ट अमेंडमेंट्स निकाले हैं ऑनलाइन गेमिंग को रेगुलेट करने के लिए। आइडिया यही है कि ऑनलाइन गेम्स को यहाँ पे इंडियन लॉज से कंफर्म किया जाए और सेफ गार्ड्स बनाए जाएं इसके इकोसिस्टम को सेव करने के लिए। तो चेंजेस क्या-क्या बोले गए हैं? पहला चेंज ये बोला गया है कि प्रपोजल ये है कि यहाँ पे जो भी यूजर्स हैं, जो भी गेमर्स हैं, उनके इंटरेस्ट को सेफ गार्ड किया जाए। उनको यहाँ पे कुछ सेट ऑफ प्रोसीजर्स, कुछ नॉर्म्स होने चाहिए सो that आप वेरीफाई कर सको यूजर एंगेजमेंट को। जैसे कि कोई भी गेमिंग अगर आप कर रहे हो, जैसे लूडो खेल रहे हो, तो लूडो में आप यहाँ से गए, ठीक है, आप तो जेन्युइन हो, लेकिन सामने वाला जो प्लेयर आ रहा है वो जेन्युइन है कि नहीं है, उसके लिए यहाँ पे सभी यूजर्स का वेरिफिकेशन होना चाहिए। केवाईसी जैसे होता है ना, वैसे वेरिफिकेशन होना चाहिए। इसमें यह भी बोला गया कि ऑनलाइन गेम में क्या-क्या आएगा, तो वो गेम जिसमें इंटरनेट लगता है, जिसको आप एक्सेस कर सकते हो कंप्यूटर रिसोर्स वगैरह के थ्रू, और इसमें if he makes a deposit with the expectation of earning and winning, तो यहाँ पे अगर आप कुछ डाल रहे हो, पैसा डाल रहे हो जीतने या हारने के हिसाब से, उसको सबको सब कुछ आएगा इसमें ऑनलाइन गेमिंग में। विनिंग का मतलब यह है कि आपको कोई प्राइस, कोई कैश, कोई काइंड में कुछ भी प्राइस मिल सकता है, वो सब चीज़ें भी यहाँ पे एड्रेस की गई हैं, ओके। अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे गेम ऑफ स्किल और गेम ऑफ चांस का भी यहाँ पे एक डिफरेंस दिया गया है। गेम ऑफ स्किल मतलब आपका दिमाग लगे, आप स्किल से कोई गेम जीत रहे हो वो अलग तरह का गेम होगा, और गेम ऑफ चांस जैसे कि लॉटरी वगैरह होती है ना वो अलग होगा। जैसे लूडो की बात करें, ये भी क्या है, एक तरह का गेम ऑफ चांस ही है, है ना। तो यहाँ पे इससे क्या होगा, ट्रांसपेरेंसी इंश्योर होगी और यूजर्स वेरीफाई हो जाएंगे, इनको टर्म्स एंड सर्विसेज पता चल जाएंगी। साथ में यूजर को ये भी पता चलना चाहिए कि किस तरह से उनको रिफंड मिल सकता है, रिफंड नहीं मिल सकता है, डिपॉजिट कैसे होगा, उनका प्रोटेक्शन कैसे हो रहा है, किस तरह से विनिंग्स जो होंगी, जो भी पैसा या प्राइस जीतेंगे वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, क्या रिस्क है फाइनेंशियल लॉस की, क्या कोई रिस्क है एडिक्शन की, अगर एडिक्शन की रिस्क है तो उसे बार बार यहाँ पे दोहराया जाए। फॉर एग्जांपल अगर आप लूडो खेल रहे हो या कोई भी गेम खेल रहे हो, रमी वो क्या बोलते हैं पबजी खेल रहे हो या सब कुछ भी गेम खेल रहे हो, मान लो एक घंटे से ज़्यादा हो गया, दो घंटे से ज़्यादा हो गया, तो बार बार ये वार्निंग फ्लैश होने लगी कि this game is addictive, this game is addictive, इस तरह से। ओके, तो ये सब करना होगा। इसके अलावा और ये क्या प्लेटफॉर्म्स के बारे में अगर बात करें तो देखो कोई भी अगर प्लेटफॉर्म कोई भी गेम को होस्ट कर रहा है या पब्लिश कर रहा है तो प्लेटफॉर्म जो है वो उसको वेरीफाई करे, उसके लिए एक सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी से रजिस्टर होना पड़ेगा हर प्लेटफॉर्म को, ठीक है। इसमें रजिस्ट्रेशन मार्क होना चाहिए, साथ में एक एम्प्लॉय इनको रखना पड़ेगा जिसका नाम होगा चीफ कंप्लायंस ऑफिसर। ये चीफ कंप्लायंस ऑफिसर जो होगा ये लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के साथ कोऑर्डिनेट करेगा। ओके, और यहाँ पे overall responsibility ministry of electronics and information technology की रहेगी कि सेल्फ रेगुलेटरी बॉडीज को इनको रिकॉग्नाइज करना रहेगा। इसके अलावा ये इंडस्ट्रीज कैसे रिएक्ट कर रही हैं, तो देखो एक्सपर्ट्स ने ये बोला है कि ये बहुत अच्छा स्टेप है ऑनलाइन गेमिंग को रेगुलेट करने का और इसके लिए एक सेंट्रल रेगुलेशन बना रहे हैं, ये बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन इसको कुछ कंसर्न्स भी हैं। कंसर्न्स ये हैं कि अभी भी इसको ब्रॉड कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है, मतलब इस ऑनलाइन गेमिंग को बड़ी ब्रॉड कैटेगरी में रखा गया है, अ, सभी की एक जैसी कंप्लाइंस कर दी गई है, लेकिन जो कैटेगराइजेशन भी होता है ना गेमिंग में, वो कैटेगराइजेशन इसमें नहीं है और इसके कारण ग्लोबल प्लेयर्स हो सकता है इंडिया में ना आए। ओके, तो ये था पूरा article regarding the issue of online gaming. अच्छा, अगर आप हमसे कनेक्ट करना चाहते हो तो ये सारे मीडियम्स हैं, telegram चैनल है, इसको ज़रूर से ज्वाइन करना। इसी चैनल पे हम हर रोज़ अपने जो लेक्चर्स हैं उनकी pdf पोस्ट करते हैं, जो भी अपडेट्स होते हैं यूट्यूब के पहले आपको telegram पे मिलती है। ओके, इसके अलावा आप अगर चाहो हमारा इंस्टाग्राम कम्युनिटी का हिस्सा बनना, क्योंकि इंस्टाग्राम पे मैंने सोचा है कि अब कुछ लाइव सेशंस भी लिए जाएंगे, ठीक है, इंस्टाग्राम एंड telegram पे लाइव सेशंस लिए जाएंगे क्योंकि Prelims बहुत नज़दीक है, तो कुछ भी आप लोगों के डाउट्स हो उनको रिजॉल्व करने के लिए। ओके, इसके अलावा कोई भी डाउट हो तो you can write us on ias sure shot at the rate gmail dot com. और जो लक्ष्य बैच की बात करी थी ना शुरुआत में, वो यहाँ से खरीद सकते हो। ओके, बात करते हैं आगे नेक्स्ट इशू की, on the legality of Israel's occupation. International relation और वर्ल्ड हिस्ट्री दोनों से रिलेट कर सकते हो इस टॉपिक को। इसराइल ने जो पैलेस्टाइन के ऊपर, पैलेस्टाइन के कुछ कुछ एरियाज के ऊपर कहीं ना कहीं ऑक्यूपेशन किया है, एनेक्सेशन किया है, उसके बारे में मुद्दा है, ठीक है। तो ये मुद्दा जो है यूएन में आया और यूएन ने एक रेजोल्यूशन पास किया है। रेजोल्यूशन ऐसा है कि इसराइल ने जो ये पैलेस्टाइन के लैंड के ऊपर कब्जा किया हुआ है, इसको लेकर यूएन को एक एप्लीकेशन डालनी चाहिए आईसीजे में, यानी कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, और यहाँ पे इस आईसीजे को सुनना चाहिए इनका पूरा मामला और फिर कुछ डिसीजन देना चाहिए। ओके, तो पूरा मामला क्या है उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन देखो सबसे पहले मैं थोड़ा हिस्ट्री बता दूं। सबसे पहले इस तरह से एक देश हुआ करता था पैलेस्टाइन। ओके, 1947 की बात है, पैलेस्टाइन हुआ करता था। वर्ल्ड वॉर टू हुआ था, याद होगा आप लोगों को, है ना। वर्ल्ड वॉर टू जब हुआ तो जर्मनी में से जितने भी ज्यूज थे उनको भगाया जा रहा था। जर्मनी में ज्यूज के साथ बहुत एक्सप्लॉइटेशन, बहुत ज़्यादा इनका प्रोसिक्यूशन हो रहा था, इनको मारा जा रहा था, गैस चैम्बर्स में डाला जा रहा था एंड बहुत बुरा हुआ था इनके साथ, ठीक है। तो दुनिया भर के ज्यूज ने इकट्ठा हुए और ये ज्यूज जो हैं जर्मनी से भाग रहे हैं, यूरोप से भाग रहे हैं, इनको कहीं ना कहीं कोई जगह चाहिए रहने के लिए, अपना लैंड बुलाने के लिए, ठीक है। तो इन्होंने अपना एक प्रिंसिपल निकाला जियोनिज्म का। इसमें इन्होंने बोला कि जितने भी ज्यूज पूरी दुनिया भर में हैं वो सब आओ, इकट्ठा होते हैं और हम अपना एक लैंड बनाते हैं। तो ये सब इकट्ठा होने लगे पैलेस्टाइन के आसपास। ये जो वाइट वाइट सेटलमेंट्स दिख रहे हैं ना आपको, ये ज्यूइश सेटलमेंट्स थे 1947 के टाइम पे। धीरे धीरे इन्होंने अपने आप को फैलाना शुरू किया, सारे के सारे ज्यूज आना शुरू हुए और इस तरह से यहाँ पे कन्वर्ट हो गया। ये पूरा वाइट एरिया इसराइल बन गया और ये पैलेस्टाइन बन गया, ठीक है। यहाँ पे पार्टीशन प्लान था, ये इसके कारण ये हो गया। अब इसके बाद क्या हुआ, 1949 टू 1967 इसराइल अपने आप को एक्सपांड करता गया करता गया और ये हालत हो गई। और उसके बाद आज के समय पे देखो, जो पैलेस्टाइन ग्रीन वाला शुरुआत में 1947 में पूरा का पूरा पैलेस्टाइन था, अब वो पैलेस्टाइन बहुत सिमट के रह गया है, डिस्पर्स हो गया है और बाकी सारा जो है वो इसराइल है। ओके, तो क्या है पूरा इसके पीछे कहानी? देखो अभी क्या हो रहा है ना कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में ये रिजोल्यूशन आया, ठीक है, और रिजोल्यूशन ये था रिजोल्यूशन ये था कि यहाँ पे इसराइल और पैलेस्टाइन का ये जो मुद्दा है, पैलेस्टाइन वाले बड़े परेशान है बेचारे, तो पैलेस्टाइन और इसराइल का मुद्दा जो है ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ले जाया जाए और यहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में इसका फिर फैसला हो कि क्या करना चाहिए, इसराइल को थोड़ी ज़मीन पैलेस्टाइन को देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पे आईसीजे के पास ये मुद्दा ले जाना है कि नहीं ले जाना, उसको लेकर ये रेजोल्यूशन था। इस रेजोल्यूशन में 87 मेंबर्स ने बोला कि हाँ बिल्कुल ले जाना चाहिए ये मुद्दा आईसीजे में। 26 कंट्रीज ने बोला नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। इन 26 कंट्रीज में यूएसए और इसराइल से ऑफकोर्स, ओके, और इसके अलावा 53 कंट्रीज ने एब्सटेन किया, जिसमें इंडिया ने भी एब्सटेन किया है। क्यों ऐसा किया इंडिया ने? क्योंकि देखो इंडिया का बहुत अच्छा दोस्त है इसराइल, बहुत अच्छा अलाय है इसराइल, लेकिन इंडिया को पता है कि पैलेस्टाइन वालों के साथ गलत तो हो रहा है, और अगर हम सच में बात करें तो 1992 के पहले तक हम इसराइल के साथ थे ही नहीं, हम पैलेस्टाइन के साथ थे, क्योंकि हमको लगता था ऐसा ही कुछ हमारे साथ भी हुआ था, हमारे साथ भी ऐसा हुआ था कि भाई धर्म के नाम पे देश बांट दिए गए थे, ठीक है, इंडिया पाकिस्तान बन गए थे।
ठीक है, आप लोगों को पता होगा ना इंडिया पाकिस्तान का कैसे बंटवारा हुआ था, धर्म के नाम पे, हिंदूज एंड मुस्लिम्स के नाम पे, और हम इस आइडियोलॉजी के बिल्कुल अगेंस्ट हैं। और वही चीज़ यहाँ पे इसराइल पैलेस्टाइन में हुई कि जो जितने भी ज्यूज हैं वो इसराइल में रहेंगे और पैलेस्टाइन वाले जितने भी अरब्स हैं वो पैलेस्टाइन के हैं और पैलेस्टाइन को कुछ नहीं मिला। तो आइडियोलॉजिकली अगर हम देखें तो पैलेस्टाइन के साथ हमको होना चाहिए, लेकिन अगर हम प्रैक्टिकली जाएँ तो इसराइल हमारा बहुत अच्छा अलाय है, तो हम क्या करें, इसीलिए इंडिया ने एब्सटेन किया। ओके, अब देखो इसराइल की बात करें, इसराइल जो है, इस इसराइल ने अपनी ऑक्यूपेशंस कैसे कैसे अल्टर करी, कैसे 1947 से लेकर आज तक का सफ़र कैसे तय किया है। वो लोग ज्यूज जिनके पास रहने के लिए जगह तक नहीं थी, आज उन्होंने अपना एक देश बना लिया इसराइल, और पैलेस्टाइन वालों को एकदम बाहर ही निकाल दिया है। तो ऐसा कैसे? तो इजरायली स्टैटिस्टिक्स दिखाते हैं कि ज्यूइश सेटलर्स जो थे हिस्टोरिकल पैलेस्टाइन में जब वो आए तो पैलेस्टाइन में वो पहले से ज्यूज रह रहे थे, 1948 के पहले से ज्यूज रहते थे। उसके बाद यूएन का पार्टीशन प्लान आया, प्लान आया कि अरब्स और जो यहाँ पे जियोनिस्ट लोग हैं, जो ज्यूज हैं, उनको अलग-अलग किया जाए, ठीक है, इनके लिए अलग-अलग हम देश बनाएं, ठीक है। तो ज्यूज के लिए अलग, पैलेस्टाइन के लिए अलग, क्योंकि यहाँ पे यूएन में गया था मामला कि भाई बहुत झगड़े हो रहे हैं ज्यूज और पैलेस्टाइन के बीच में, अरब्स के बीच में, तो इनका पार्टीशन कर दिया जाए। यूएन ने एक प्लान रखा कि भाई इतना पार्ट, अ, ज्यूज को दिया जाए, इतना पार्ट पैलेस्टाइन वालों को दिया जाए। अरब जो लोग थे पैलेस्टाइन में रहने वाले, उन्होंने इस प्लान को रिजेक्ट कर दिया कि भाई हम क्यों दें, वो भी ऐसा, वो भी अपनी जगह का सही गलत नहीं है, क्योंकि 1947 में तो ये स्थिति थी ना, तो पैलेस्टाइन वालों ने कभी सोचा भी नहीं था, अरब ने सोचा भी नहीं था कि कभी ये स्थिति भी हो जाएगी। तो अरब ने बोला हमको देना ही नहीं, अपना कोई लैंड नहीं देना है, हमको कोई पार्टीशन नहीं करना है। तो अरब्स ने यूएन वाले इस प्लान को रिजेक्ट कर दिया, इसराइल को तो मंजूर था, तो यहाँ पे बेसिकली ये प्लान रिजेक्ट हो गया। इसके बाद पहली अरब इसराइल वॉर होती है। इस अरब इसराइल वॉर में इसराइल ने बहुत सारी कैप्चर कर ली, तो इसराइल ने बहुत सारी टेरिटरी पैलेस्टाइन की कैप्चर कर ली, उतनी टेरिटरी कैप्चर कर ली जो पहले यूएन ने सोचा था ना, यूएन ने सोचा था सा-, यहाँ पे कि कुछ टेरिटरी दे देंगे इसराइल वालों को और पैलेस्टाइन वाले कुछ टेरिटरी रखेंगे तो ये पार्टीशन हो जाएगा, ठीक है, ये यू-, यूएन ने सोचा था। लेकिन इसराइल वालों ने इस अरब इसराइल वॉर के बाद इसराइल वालों ने पैलेस्टाइन से उससे भी ज़्यादा टेरिटरी अक्वायर कर ली जो यूएन का प्लान था उससे भी ज़्यादा, और लगभग 7 लाख पैलेस्टीनियंस को डिस्प्लेस होना पड़ा था। तो ये जो पैलेस्टाइन था पहले, वो यहाँ पे इसराइल में, वेस्ट बैंक में और गाजा स्ट्रिप में बट के रह गया। वेस्ट बैंक और गाजा स्ट्रिप जो था इसके ऊपर अलग-अलग देशों का रूल हो गया। इसराइल ने बे-, मेजरली जो जेरूसलम था इसके ऊपर तो कैप्चर कर लिया। वेस्ट बैंक जो था वो ईस्ट, अ, जेरूसलम वाला जो पार्ट था वेस्ट बैंक, वो जॉर्डन के पास चला गया और गाजा स्ट्रिप जो थी वो इजिप्ट के पास चली गई। जरा दिखाती हूँ क्या है ये। तो देखो यहाँ पे ये वाला पोर्शन बोल रहे हैं, यहाँ पे ये है हमारा वेस्ट बैंक, ओके, ये है वेस्ट बैंक, ये है गाजा स्ट्रिप, यहाँ पे ये देखो ये है गाजा स्ट्रिप, ये है वेस्ट बैंक, ओके, और यहाँ पे ये यहाँ वाला पोर्शन कुछ था जो जेरूसलम वाला पोर्शन था, तो ये वाला पूरा पोर्शन इसराइल का हो गया। ये पोर्शन जो है वेस्ट बैंक वाला ये जॉर्डन के पास चला गया था और ये गाजा स्ट्रिप इजिप्ट के पास चला गया था, ओके। लेकिन इनके पास भी ज़्यादा टाइम नहीं था। यहाँ पे 1967 में एक वॉर हो गई सभी कंट्रीज के बीच में, इजिप्ट, जॉर्डन, सीरिया, इसराइल, इन सब के बीच में। अब देखो इजिप्ट जो है, ये देखो इजिप्ट जो है, जॉर्डन जो है, सीरिया जो है, इसमें मेजरली अरब कंट्रीज हैं ये, ठीक है। तो ये सब जो है पैलेस्टाइन की साइड से लड़ रही थी और दूसरी साइड पे था इसराइल। इसराइल ने इन सब कंट्रीज को हरा दिया और वेस्ट बैंक, गाजा स्ट्रिप सब कुछ इसराइल ने छीन लिया इनसे। सीरिया का गोलन हाइट्स, सिनाई पेनिनसुला जो है इजिप्ट का, वो सब छीन लिया। तो मैं आपको दिखाती हूँ पिक्चर। देखो यहाँ पे ये है सिनाई पेनिनसुला, ठीक है, ये वाला पोर्शन सिनाई पेनिनसुला है इजिप्ट का। ये पहले 1967 तक इजिप्ट के पास था, इसको छीन लिया इसराइल ने, ठीक है। और अभी क्या है, अभी ये इजिप्ट को वापस कर दिया गया था आफ्टर 1979 पीस अकॉर्ड। इसके अलावा बात करें गाजा स्ट्रिप की, तो गाजा स्ट्रिप को भी छीन लिया था इसराइल ने इजिप्ट से, ठीक है। ये देखो गाजा स्ट्रिप, इसको भी इजिप्ट से छीन लिया था इसराइल ने, लेकिन 2005 में इसराइल ने अपने ट्रूप्स वापस बुला लिए और अभी ये ओवरऑल देखा जाए तो पैलेस्टीनियन के कंट्रोल में है, पैलेस्टीनियन लोग यहाँ पे रह रहे हैं। उसके अलावा ये तो ओवरऑल इसराइल था ही, ओके। इसके अलावा ये वेस्ट बैंक जो था, ये वेस्ट बैंक में यहाँ पे आप देख रहे हो West Bank and East Jerusalem, ये वाला पार्ट है। यहाँ पे ये 1967 तक जॉर्डन के पास था, इसराइल ने इसको छीन लिया था, ठीक है, 1967 की वॉर में, लेकिन अभी भी इसराइल का ही कंट्रोल है यहाँ पे। हालांकि कुछ कुछ यहाँ पे पैलेस्टीनियन सेटलमेंट्स भी हैं और यहाँ पे इसराइल की मिलिट्री कंट्रोल में ये एरिया है, ओके। इसके अलावा ये गोलन हाइट्स जो पहले सीरिया का था, इसको भी इसराइल ने छीन लिया था, लेकिन फिर इसराइल ने 1981 में इसको एनेक्स कर लिया और इस एनेक्सेशन को लेकिन इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है, ओके। बात करते हैं आगे, तो ये पूरा अभी मुद्दा रहा कि इस तरह से यहाँ पे ये सब काम हुआ। तो टोटल अभी हमको पता है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने 1967 के टाइम पे एक रेजोल्यूशन निकाला था कि ये सारी जो टेरिटरीज वॉर में इसराइल ने जीती है वो वापस लौटा दे, लेकिन अभी तक ऐसा कुछ हुआ नहीं है। पैलेस्टीनियन अभी तक वेस्ट बैंक को मांग रहे हैं, लेकिन वेस्ट बैंक उनको मिला नहीं है, हालांकि पैलेस्टीनियन वहाँ पे रहते ज़रूर हैं। इसराइल ने अभी बहुत सारी settlements, Jewish settlements West Bank में बना दी हैं और साथ में कई सारे वायलेंस के किस्से हम हर रोज़ ऑलमोस्ट सुनते हैं। अब बात करते हैं इस रेजोल्यूशन की, तो रेजोल्यूशन जो है अगर पास हो गया है तो अब ये केस जाएगा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास। अब यहाँ पे जाने के बाद दो पॉसिबिलिटीज हैं। पहली पॉसिबिलिटी ये कि यहाँ पे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस बोले कि भाई सेटलमेंट कर लो, दोनों पार्टी सेटलमेंट कर लो, या फिर दूसरा तरीका है कि यहाँ पे एक वर्डिक्ट देते। अब वर्डिक्ट दे दें या ना दे दे, इस जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है इनकी रूलिंग बाइंडिंग तो होती है, लेकिन इनके पास पावर नहीं है इन्फोर्स कराने की। तो इसराइल मानता है कि नहीं मानता है ये इसराइल के ऊपर डिपेंड करता है, आईसीजे चाहे कुछ भी कहे, ओके। तो ये था पूरा मुद्दा। बढ़ते हैं नेक्स्ट इशू की तरफ जो कि है इकोनॉमी से रिलेटेड। विंडफॉल टैक्स की बात करेंगे यहाँ पे। Government raises windfall tax on crude oil export of diesel and ATF. तो गवर्नमेंट ने विंडफॉल टैक्स जो है वो बढ़ा दिया है और ये विंडफॉल टैक्स डीजल के एक्सपोर्ट के ऊपर, एटीएफ के ऊपर और ऑयल प्राइसेस वगैरह के ऊपर बढ़ा दिया है, ठीक है। तो ये क्या है, पूरा मुद्दा क्या है, विंडफॉल टैक्स होता क्या है? देखो विंडफॉल टैक्स वो टैक्स होता है जो नॉर्मली नहीं लगता, ये तभी लगता है जब कोई अनसर्टेन कंडीशन आ जाए और किसी अनसर्टेन कंडीशन के कारण किसी कंपनी को जबरदस्ती एक्सटर्नल एक्सटर्नल फैक्टर्स के कारण बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो जाए।
ओके, तो इस प्रॉफिट के ऊपर जैसे रशिया यूक्रेन वॉर हुआ तो रशिया यूक्रेन वॉर के चक्कर में ऑयल प्राइसेस बहुत तेजी से बढ़े, ठीक है। इसमें कोई ऑयल कम ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनीज ने तो कुछ नहीं किया था, ऑयल प्राइसेस खुद से बढ़े, तो ऑयल प्राइसेस एकदम तगड़े तरीके से बढ़े, इसके कारण ऑयल जो प्रोड्यूसिंग कंपनीज हैं उनको बहुत फायदा हो गया, बहुत ज़्यादा फायदा हो गया। तो अब ये फायदे के ऊपर टैक्स तो लगाना बनता है, तो जो गवर्नमेंट है वो टैक्स लगाती है। तो विंडफॉल टैक्स वो टैक्स है जो प्रॉफिट के ऊपर लगता है किसी कंपनी के, जो कि किसी एक्सटर्नल सोर्स से आया है, जैसे कि कोई अनप्रेसिडेंट इवेंट हुआ है उसके कारण ये प्रॉफिट जनरेट हुआ है, उस प्रॉफिट के ऊपर ये टैक्स लगता है। तो ये जो प्रॉफिट है ये आप किसी भी ऐसी चीज़ के लिए एट्रीब्यूट नहीं करते, मतलब ऐसा नहीं कि कंपनी ने कुछ अच्छा काम किया या कंपनी ने कुछ एफर्ट किया उसके कारण उसको ये प्रॉफिट आया, ऐसा नहीं है। कंपनी की कोई इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी के कारण या कंपनी के बिजनेस एक्सपांशन के कारण उसको प्रॉफिट नहीं हुआ है, कंपनी को ये प्रॉफिट हुआ है एक्सटर्नल कंडीशंस के कारण, और ये एक्सटर्नल कंडीशंस के कारण कंपनी को जो प्रॉफिट हुआ है उसको फिर सभी में अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, इसीलिए जो गवर्नमेंट है वो इसके ऊपर टैक्स लगाती है। तो अगर बात करें US congressional research US congressional research service की, तो ये विंडफॉल को डिफाइन करते हैं as unearned unanticipated gain in income through an additional effort, through no additional effort और एक्सपेंस। मतलब कंपनी ने कुछ एक्सपेंस नहीं किया, कुछ एडिशनल एफर्ट नहीं किया, उनका इनकम खुद से ही बढ़ गया, दैट इज विंडफॉल। ओके, इसके ऊपर टैक्स लगाया जाता है। तो यहाँ पे जनरली ये ऑयल सेक्टर में, ऑयल मार्केट में ज़्यादा सुनने को मिलता है। और गवर्नमेंट क्यों लगाती है ये टैक्स? क्योंकि देखो, अगर मान लो रशिया यूक्रेन वॉर हुआ, रशिया यूक्रेन वॉर के चक्कर में ऑयल प्राइसेस तगड़ी तरीके से बढ़ गए, अब इसका भुगतान जो है कंज्यूमर को करना पड़ता है, कंज्यूमर को सारा नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है और सारा का सारा पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है ऑयल कंपनीज के ऊपर। तो ऑयल कंपनीज सारा बेनिफिट ले जाए और सारा नुकसान कंज्यूमर को हो, ये तो गलत बात है। इसीलिए गवर्नमेंट इस चीज़ को बैलेंस करता है और गवर्नमेंट बोलती है कि भाई जो तुम्हारा प्रॉफिट हुआ है ना उस पर हम टैक्स लगाएंगे और फिर इस टैक्स को अच्छी चीज़ों के लिए, सोशल वेलफेयर के लिए यूज़ करेंगे, तो अल्टीमेटली कंज्यूमर भी नुकसान में नहीं रहेगा। तो गवर्नमेंट ऐसा कर रही है रीडिस्ट्रीब्यूशन के लिए, जो भी अनएक्सपेक्टेड गेन्स हुए हैं उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन हो कंज्यूमर्स को भी, इसके लिए कर रही है। दूसरा, सोशल वेलफेयर स्कीम्स को फंडिंग देने के लिए कर रही है। और तीसरा, जो भी सप्लीमेंट्री रेवेन्यू स्ट्रीम आ रही है गवर्नमेंट की वो यहाँ से ही आ रही है, तो कुछ भी रेवेन्यू एक्स्ट्रा आ रहा है तो यहीं से आ रहा है। लेकिन इसके साथ एक इशू भी है, कई सारे इशूज हैं इनफैक्ट, एक नहीं। यहाँ पे कंपनीज जो है देखो वहाँ पे कॉन्फिडेंट फील करती हैं जहाँ पे उनको पता है कि चलो इतना टैक्स देना है मुझे, सर्टेनिटी होनी चाहिए टैक्स रेजाइम में, स्टेबिलिटी होनी चाहिए टैक्स रेजाइम में, नहीं तो कंपनीज फिर कॉन्फिडेंट फील नहीं करती उस देश में। ओके, इसके अलावा विंडफॉल टैक्स जो है ये रेट्रोस्पेक्टिवली लगाए जा रहे हैं, यानी कि मान लो आज से नहीं बोला जाएगा कि एक दिसंबर से ये जो भी आपको प्रॉफिट हुआ है उसके ऊपर टैक्स लगेगा, यानी कि पिछली डेट से, पुरानी डेट से ये टैक्स लगाया जाता है।
साथ में ये जो अनसर्टेनिटी लाता है फ्यूचर टैक्सेस के लिए मार्केट में, वो एक मेजर प्रॉब्लम है। आईएमएफ ये कहता है कि जो टैक्सेस हैं, ये टैक्स जो है इसमें प्राइस सर्ज हो रहा है और इसके कारण डिजाइन प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, पॉलिटिकल नेचर की प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं, फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इस पे अफेक्ट हो सकता है, फ्यूचर इन्वेस्टमेंट पे अफेक्ट हो सकता है। साथ में ये पता कैसे चलेगा कि कौन सा प्रॉफिट नॉर्मल है, कौन सा प्रॉफिट एक्सेसिव है, उसका कोई स्टैंडर्ड फिक्स थोड़ी है। और ये भी नहीं पता कि कौन सी कंपनीज के ऊपर लगेगा, मतलब कोई एक स्टैंडर्ड फिक्स होना चाहिए ना कि इससे ज़्यादा प्रॉफिट जिसने कमाया उसके ऊपर ही लगेगा। तो बड़ी कंपनीज के ऊपर लगेगा, छोटी कंपनीज के ऊपर ये विंडफॉल टैक्स लगेगा, किस किस के ऊपर लगेगा नहीं पता है। तो हो सकता है किसी के साथ ज़्यादा ही नाइंसाफी हो जाए। ओके, तो ये कुछ इश्यूज हैं विंडफॉल टैक्स के साथ। नाउ लास्ट हमारा आज का एडिटोरियल है regarding the animal cruelty. Okay, तो जल्लीकट्टू से रिलेटेड ये पूरा इंसिडेंट है, जल्लीकट्टू से रिलेटेड ये पूरा एडिटोरियल है। पहले क्या है जल्लीकट्टू देखो, तो जल्लीकट्टू एक बुल टेमिंग स्पोर्ट है जो मदुराई में, तिरुचिरापल्ली में, थेनी में, पडुकोट्टई में, इन सब एरियाज में मनाया जाता है। स्पेशली तमिलनाडु वाला रीजन है, बुल टेमिंग स्पोर्ट ये सेलिब्रेट किया जाता है। जल्लीकट्टू जो है जनवरी के सेकेंड वीक में मनाया जाता है, तमिल जो फेस्टिवल होता है पोंगल, उसके बाद। यहाँ पे ये ट्रेडिशनल फेस्टिवल है, 2000 सालों से चला आ रहा है। ओके, और ये एक वायलेंट स्पोर्ट माना जाता है। ये कोशिश होती है कि जो बुल है उसको टेम कर ले बाकी लोग। अगर बुल को टेम कर लेते हैं ये लोग तो इनको प्राइज मिलता है, और अगर ये टेम नहीं कर पाते, बुल इनके कंट्रोल में नहीं आता, तो जो बुल ओनर है उसको प्राइज मिलता है। ओके, लेकिन इसमें कई बार क्या होता है, बुल के साथ बहुत ज़्यादा वायलेंट बिहेवियर किया जाता है, या बुल के साथ ऐसा एलिगेशन है कि बहुत ज़्यादा एट्रोसिटीज़ होती हैं, तो ये फिर पूरा मुद्दा ना एनिमल राइट्स में चला जाता है। और अगर मैं थोड़ी सी पुरानी बात करूं तो जल्लीकट्टू जो है इसके ऊपर पेटा ने एक पिटीशन फाइल करी थी सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने सॉरी जो कोर्ट थी उन्होंने ये डिसीजन दिया था 2014 के आसपास कि जल्लीकट्टू को बैन किया जाए। लेकिन उसके बाद 2017 के आसपास तमिलनाडु में बहुत बड़े प्रोटेस्ट हुए और इस प्रोटेस्ट में अल्टीमेटली तमिलनाडु की गवर्नमेंट को झुकना पड़ा। तमिलनाडु की गवर्नमेंट एक ऑर्डिनेंस लेकर आई कि भाई जल्लीकट्टू हमारे हमारे स्टेट में अलाउड है, लीगल है। ओके, और इस ऑर्डिनेंस को यहाँ पे इन्होंने प्रेसिडेंट से भी अप्रूवल दिला दिया। इसके ऊपर फिर पेटा फिर गई सुप्रीम कोर्ट में कि ये तो गलत बात है, और अभी इसके ऊपर डिसीजन आने वाला है, इसीलिए ये एडिटोरियल हम डिस्कस कर रहे हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच इसके ऊपर ये डिसीजन देने वाली है। इसके पहले टू जज बेंच जो थी सुप्रीम कोर्ट की, वो जल्लीकट्टू को इलेजिटिमेट कह चुकी है। ओके, और तमिलनाडु गवर्नमेंट ने कई एफर्ट्स किए हैं इसको फिर से लीगल बनाने के। लेकिन देखो यहाँ पे समझना पड़ेगा कि कॉन्स्टिट्यूशन में भी कुछ मुद्दा है। कॉन्स्टिट्यूशन के साथ इश्यूज ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन कहीं पे भी एनिमल राइट्स को अच्छे से रिकॉग्नाइज नहीं करता। जैसे कि अगर हम बात करें पार्ट थ्री की, फंडामेंटल राइट्स की, कोई भी एक आर्टिकल नहीं है जो सिर्फ एनिमल्स के राइट्स की बात करता हो। आर्टिकल 21, आर्टिकल 14 यहाँ पे बात करते हैं पर्सन्स की। पर्सन्स का मतलब होता है ह्यूमंस या एंटिटीज। ओके, इसमें एनिमल्स को शामिल नहीं किया गया। फंडामेंटल ड्यूटीज में एनिमल्स शामिल हैं, डीपीएसपी में एनिमल शामिल हैं, लेकिन ये दोनों तो अनएनफोर्सेबल है ना, तो कोई मतलब नहीं रह जाता। इसके अलावा कई सारे एफर्ट्स भी किए गए एनिमल वेलफेयर को अलाउ करने की, जैसे कि prevention of cruelty to animal act, ये एक्ट लाया गया सो दैट एनिमल्स के अगेंस्ट कोई क्रुएलिटी ना हो। लेकिन इसमें भी कई सारी शॉर्टकमिंग्स हैं, इसमें भी कई सारे एक्शन हैं जिसको क्रिमिनलाइज, क्रिमिनलाइज किया जाता है और कुछ सारे एक्शन हैं जिनको एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। तो यहाँ पे जलीकट्टू कहाँ पे आएगा? तो जलीकट्टू बेसिकली अगर इस एक्ट के थ्रू जाओगे, प्रिवेंशन ऑफ क्रुएलिटी एक्ट के थ्रू, तो ये जलीकट्टू बैंड है, फॉरबिडन एक्टिविटी में आता है। लेकिन तमिलनाडु गवर्नमेंट ने बोला कि भाई देखो ऐसा है कि जो एनिमल वेलफेयर है उसके लिए, अ, जो लॉज है वो स्टेट और सेंटर दोनों बना सकता है, क्योंकि ये कॉन्करेंट लिस्ट में आते हैं। तो स्टेट ने बोला, तमिलनाडु ने, कि हम भी बनाएँगे लॉ, तो इन्होंने लॉ बनाया, इन्होंने लॉ बनाया और इन्होंने बोला कि जलीकट्टू जो है वो इसको हम बाहर रख रहे हैं, ये prevention of corrupt, uh, prevention of cruelty against animals act के। तो इन्होंने इसको बाहर रख दिया और ये बोला कि प्रेसिडेंट का भी अप्रूवल दिला देते हैं, ऑर्डिनेंस पास करा दी, ठीक है। अब इसमें पिटिशनर का कहना यह है कि भाई जुडिशियल रिव्यू होना चाहिए इस लेजिस्लेशन में। पहला तो ये कि क्या तमिलनाडु गवर्नमेंट के पास, तमिलनाडु लेजिस्लेचर के पास ये कॉम्पिटेंस है इस तरह का एक्ट पास करने की, और दूसरा ये कि यहाँ पे ये जो, अ, एक्ट है, ये जो तमिलनाडु जो अमेंडमेंट लेकर आई है वो जो है, पहली चीज़ तो ये कि ये फंडामेंटल राइट्स के भी अगेंस्ट जा रहा है, ठीक है, आर्टिकल 21 के अगेंस्ट जा रहा है। तो कैसे? देखो भाई यहाँ पे ये है कि prevention of animal cruelty act के ऊपर लॉ बनाने का हक तो है तमिलनाडु गवर्नमेंट का, स्टेट का हक तो है क्योंकि कॉन्करेंट लिस्ट का मुद्दा है, लेकिन ये हक नहीं है कि जलीकट्टू को हटाई दे, prevention of cruelty against animal act से हटाई दे, क्योंकि ये तो कलरेबल लेजिस्लेशन हो गया, मतलब आप कोई चीज़ डायरेक्टली नहीं कर रहे हो तो इनडायरेक्टली कर रहे हो, तो ये गलत है, ओके। और इसके अलावा दूसरी चीज़ यहाँ पे ए नागराज केस में ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि ये गलत है, तो आप कैसे इसको यूज कर रहे हो, कैसे इसको अलाउ कर रहे हो। इसके अलावा फंडामेंटल ड्यूटी के भी अगेंस्ट जा रहा है, ये आर्टिकल 51 ए के भी अगेंस्ट जा रहा है, साथ में आर्टिकल 21 के भी अगेंस्ट जा रहा है। आर्टिकल 21, अ, में लिखा है राइट टू लाइफ का, और ये लाइफ सिर्फ और सिर्फ ह्यूमंस के लिए नहीं है, लाइफ का मतलब है कि कोई बेसिक एनवायरनमेंट, जो आसपास का एनवायरनमेंट है उसको भी आप हिंडर नहीं करोगे, हार्म नहीं करोगे। तो ये सारे क्वेश्चंस भी खड़े होते हैं। इसके साथ कुछ क्वेश्चन ये भी खड़े होते हैं कि जो हमारा आइडिया ऑफ जस्टिस है इसमें क्या एनिमल राइट्स का कोई मेंशन है। एक, एक क्वेश्चन ये भी खड़ा होता है कि क्या अभी भी हमारे पास ये नहीं है कि हम ड्यूटी लें कि हम अपने फेलो क्रिएचर्स को संभाल के प्रोटेक्ट करके रखेंगे। और इसके अलावा एक इशू ये भी है कि हम एनिमल्स की केयर के लिए क्या कर रहे हैं। आर्टिकल 21, आर्टिकल 14 में हमने एनिमल्स का दायरा क्यों नहीं बढ़ाया, एनिमल्स को क्यों नहीं इसमें इंक्लूड किया है, ठीक है। तो हमें हर फॉर्म ऑफ एनिमल लाइफ को, हर फॉर्म ऑफ लाइफ को इक्वली, अ, इम्पोर्टेंस देनी चाहिए और हमें पर्सनहुड के ऊपर फोकस ना करते हुए हमारा फोकस ये होना चाहिए कि हम कॉन्स्टिट्यूशन के टेक्स्ट एंड वैल्यूज को एक्चुअल में समझें और एनिमल्स को भी इक्वल कंसर्न के साथ लें। तो लाइफ का मतलब आज की डेट में बहुत ब्रॉडन हो गया है और उस लाइफ के मीनिंग को एक्चुअल में हम समझें। तो एनिमल राइट्स के लिए भी कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ ना कुछ प्रोविजन होना चाहिए, जुडिशरी को इस तरह से इसका इंटरप्रिटेशन निकालना चाहिए, ये यहाँ पे ऑथर का कहना है। ओके, तो ये था पूरा आर्टिकल। एंड कल जो मैंने क्वेश्चन पूछा था प्राइम मेरिडियन के बारे में, मुझे सिर्फ 5 लोगों का आंसर आया and they are already the star of the day, ठीक है, उनको मैंने अलग से लिखकर भेजा है। बट आज का क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन फॉर द डे है कि strait of Malacca, strait of Malacca को मैप में लोकेट करना, एटलस में लोकेट करना, बताना जरा कि कौन-कौन सी वाटर बॉडीज को ये अलग करता है, कौन-कौन से कंट्रीज के बीच में आता है, कौन-कौन से लैंड पोर्शन इसके पास में है, ठीक है, ये मुझे जरूर बताना। स्ट्रेट ऑफ मलक्का के बारे में इन्फॉर्मेशन देना मुझे कमेंट सेक्शन में, ओके। एंड जो लोग भी ये कमेंट सेक्शन में इसका जवाब देंगे, माइंड इट लक्ष्य बैच में उनके लिए कुछ एक्स्ट्रा चीजें आ रही हैं, ओके। तो चलिए then, uh, that was all for today. अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा लाइक जरूर करना, और अगर शॉर्ट शॉर्ट मैनर में तरीके से करना चाहते हो UPSC क्लियर तो सब्सक्राइब करना मत भूलना चैनल को, शेयर करना मत भूलना इस वीडियो को, और कमेंट करना तो बिल्कुल मत भूलना। That was all, thank you for watching and have a very good day.